कैसे आप सभी लोग, आज इस वीडियो में हम बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर का syllabus डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप सभी du sol से आप अपना ग्रेजुएशन कर रहे हैं और पॉलिटिकल ऑनर्स आपने लिया है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। जैसे कि आप सभी को पता है कि एडमिशन अब समाप्त हो चुके हैं, आप सभी लोगों ने अपना एडमिशन ले लिया होगा। अगर आपका subject BA honours political science है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। जैसे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस बार एग्जाम जो है आपका दिसंबर में होने वाला है फर्स्ट सेमेस्टर का, और अभी तक आपको अपना syllabus ही नहीं पता है और साथ ही साथ अभी आपको कोई अपनी बुक भी नहीं मिली है। तो इस वीडियो में आप सभी को syllabus बताने वाला हूँ कि आपको क्या पढ़ना है। आपने जो सब्जेक्ट लिया है, जैसे मैं आप सभी को बताऊं तो बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस में पेपर वन और पेपर टू जो आपको कंपलसरी हैं वो तो सभी के रहेंगे जो जिन्होंने बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस लिया है। इसके अलावा कुछ और सब्जेक्ट जो आप चूज़ करते हैं वो भी आपको पढ़ना होता है, बट दो पेपर ऐसे हैं जो कंपलसरी होते हैं। तो आज हम बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस का syllabus डिस्कस करने वाले हैं जो du sol ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत निर्धारित किया है। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और साथ साथ दोस्तों आप सभी लोगों से एक इल्तिजा, अगर चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों do B A honours जो पॉलिटिकल साइंस का पहला पेपर है आपका, वह है पर्यावरण अध्ययन। ठीक है, पर्यावरण अध्ययन मतलब एक सब्जेक्ट आपका इलेक्टिव सब्जेक्ट है। ठीक है, तो पर्यावरण अध्ययन में हमें क्या पढ़ना है सबसे पहले, तो पर्यावरण अध्ययन का परिचय हमें पढ़ना है। जी हाँ, पर्यावरण अध्ययन का परिचय हमें करना है। उसके बाद पारितंत्र और अवधारणा एवं इसकी परिभाषा हमें देखनी है। इसके बाद हम पढ़ेंगे प्राकृतिक संसाधन, जैव विविधता, वैश्विक पर्यावरण मुद्दे। ठीक है, वैश्विक पर्यावरण मुद्दे में बात करेंगे प्रदूषण के कारणों की, जो नाभिकीय हैं, नाभिकीय प्रदूषण क्या होता है, गैर नाभिकीय प्रदूषण क्या होता है। इसके बाद पर्यावरण प्रदूषण को निपटने से कौन या पर्यावरणीय प्रदूषण को निपटने के कौन से आयाम हो सकते हैं। तो ये आपका जो ईवीएस, ठीक है, पर्यावरण अध्ययन का जो पेपर है उसमें हमें ये टोटल पांच इकाई कवर करनी है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए। तो इसे आप अपने बुक में नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि हमें यही पढ़ना है और हमारे चैनल द्वारा सभी क्लासेस आपको प्रदान की जाएगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बीस नवंबर से, जी हाँ दोस्तों, बीस नवंबर से हम बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर और बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के थर्ड सेमेस्टर की क्लासेस शुरू करने वाले हैं। तो आप हमें सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। दूसरी बुक है आपकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वो आपका पेपर वन, जिसे हम कहते हैं अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल थ्योरी यानी राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय। ठीक है, ये कंपलसरी है, अगर बी ऑनर्स आपने लिया तो ये पेपर आपको तो करना ही करना है। ठीक है, तो अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल थ्योरी ऑफ जो है राजनीतिक सिद्धांत की अगर समझ की बात करें तो उसमें हमें क्या क्या पढ़ना है, तो हमें पढ़ना है राजनीति क्या है, ठीक है, राजनीति क्या है। इसके बाद हम देखेंगे राजनीतिक सिद्धांत के उपागम, देन हम देखेंगे राजनीतिक सिद्धांत की परंपरा, इसमें उदारवाद की बात करेंगे, मार्क्सवाद की बात करेंगे, अराजकतावाद की बात करेंगे, रूढ़िवाद की बात करेंगे और लास्ट हमारे जो चैप्टर वो हमारा है नारीवाद। तो ये आपका अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल थ्योरी, राजनीतिक सिद्धांत की समझ का जो हमारा हमारा बुक है, तो वहाँ से हमें ये चैप्टर हमें कवर करने हैं फर्स्ट सेमेस्टर को लेकर। इसके बाद हम चलते हैं दोस्तों पेपर टू, जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट वह है भारत में संवैधानिक शासन और लोकतंत्र, यानी constitutional government and democracy in India. तो ये पेपर भी आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, कंपलसरी सब्जेक्ट है आपका पेपर टू। तो इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है, तो हमें पढ़ना है संविधान का दर्शन, ठीक है, हमें पढ़ना है प्रस्तावना, संविधान की जो मूल विशेषताएं हैं, मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में अंतर पढ़ना है, ठीक है। हम पढ़ेंगे नागरिकता पर विचार विमर्श की भारत में नागरिकता किस प्रकार से प्राप्त की जा सकती है, नागरिकता को किस प्रकार से खोया जा सकता है और नागरिक नागरिकों में कौन कौन से नागरिक होते हैं और जो मौलिक अधिकार है कि क्या केवल नागरिकों को प्राप्त होते हैं या गैर नागरिकों को भी मौलिक अधिकार प्रदान किए जा सकते हैं। तो ये हम यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे दोस्तों विधायिका। जी हाँ, विधायिका, जैसे आप सभी को पता है, आपने क्लास इलेवन में पढ़ा होगा विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। अगर आप पॉलिटिकल साइंस से हैं तो पढ़ेंगे आप ही। तो विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका आपने पढ़ा है। तो हम यहाँ पर भी बिल्कुल डिटेल में जानेंगे विधायिका क्या होती है, इसका काम क्या होता है, विधायिका किससे मिलकर बनी होती है, सारे पालिका कार्यपालिका क्या है, कार्यपालिका कितने भागों में बांटी गई है, स्थायी कार्यपालिका क्या होती है, अस्थायी कार्यपालिका क्या होती है, नौकरशाही क्या होता है, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। न्यायपालिका के हम न्यायपालिका के साथ साथ दोस्तों हम पढ़ेंगे सर्वोच्च न्यायालय के बारे में, ठीक है। स्थानीय न्यायालय क्या होता है, जिला न्यायालय क्या होता है, उच्च न्यायालय क्या होता है और सर्वोच्च न्यायालय क्या है, सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियाँ क्या है, सर्वोच्च न्यायालय की कमियाँ क्या है, वो सारी चीज़ हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे दोस्तों संघवाद। जी हाँ, संघवाद पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। संघवाद के बाद हम करेंगे पंचायती राज, पंचायती राज के बाद हम करने वाले नगर पालिका <coughs> व नगर निगम, एंड देन हम पढ़ने वाले हैं भारत में आपातकालीन प्रावधान। तो ये पेपर टू जो आपका most important paper one paper two जो आपको कंपलसरी करना है, इन दोनों के syllabus मैंने आप डिस्कस कर दिया। साथ साथ दोस्तों जो आपका जो जनरल इलेक्टिव सब्जेक्ट है, चाहे वो हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन हो, ये इकाई एक से चार तक आ रहे हैं। इसके अलावा जो भी आपने जनरल सब्जेक्ट लिया है, चाहे आपका हिंदी साहित्य हो, चाहे आपका इतिहास हो, चाहे आपका मध्यकालीन दिल्ली हो, ठीक है, यूएनओ हो, सभी चैप्टर, सभी टॉपिक, सभी आ, हम करवाने वाले अपने इस चैनल पर, अपने इस पार्ट में। सो, आपको करना क्या है, सिर्फ आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। 20 नवंबर से हमारी कक्षा जो है शुरू होने वाली है और हमारी कक्षा हम शुरुआत करेंगे अपने पेपर सेकंड से, जिसका नाम है constitutional government and democracy in India, और हमारा पहला चैप्टर होने वाला है संविधान का दर्शन, ठीक है। तो संविधान के दर्शन से हम शुरुआत करने वाले हैं, एंड तक लेकर आपको जाएंगे, पूरी क्लासेस कराएंगे, पूरे नोट्स आपको प्रोवाइड मिलेगी और टेस्ट सीरीज भी हम चालू करवाएंगे। तो एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको सारी चीज़ें मिलने वाली है। और आपको करना है कि आपको बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और हमारा पेड कोर्स भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के लिंक भी डिस्क्रिप्शन दिया गया और साथ ही साथ ऑफलाइन कक्षाएं भी हम शुरू करने वाले हैं B honours political science BA program की सभी का क्लासेस की, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर हो, सेकंड सेमेस्टर हो, थर्ड सेमेस्टर हो, फोर्थ सेमेस्टर हो, सभी क्लासेस हम अवेलेबल हमारे चैनल पर है। सो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इस वीडियो पर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।